हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Fk guru चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या आपके पास पैसा नहीं है। थंबनेल में आप देखा होगा, थंबनेल में लिखा होगा क्या आपके पास पैसा नहीं है और आप bakri farm करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा और कैसे आप bakri farm करेंगे। मान लीजिए आपके पास काम नहीं है, आप घर बैठे हुए हैं और पैसा भी नहीं है, अब चाह रहे हैं बिजनेस करने के लिए या कुछ बकरी पालन करने के लिए, दो चार पाँच दस जो भी बकरी पालन करना चाह रहे थे, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो आइए इस वीडियो में हम आपको पूरा क्लियर बताएंगे। इससे पहले चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तों। और ये वीडियो दोस्तों अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, उन लोग को भी लाभ हो सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक भी कर दीजिएगा और जो भी आपका कमेंट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं कि पैसा आपके पास नहीं है, ना एक लाख रुपया चाहिए, ना पचास हज़ार चाहिए, ना ही पच्चीस हज़ार चाहिए, ना ही पाँच हज़ार रुपया चाहिए। अब आप bakri farm करना चाहते हैं और कैसे करें, तो इसके लिए मैं आपको एक उपाय बताता हूँ। ये उपाय आपके लिए कहीं कारगर हो सकता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना यह है कि दोस्तों अगर आप जो bakri farm कर रहे हैं तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आप ऐसे टाइम में bakri farm चालू कीजिए जिस टाइम में ना बरसात हो, ना ठंडी हो, ना गर्मी हो, यानी फरवरी के बाद से आप bakri farm चालू कीजिए, जो भी तीन चार महीना पाँच महीना आपके लिए सेफ्टी हो सके। उसके बाद दोस्तों ये करना है कि ना शेड ज़्यादा हैवी बनाना है, आप खरपतवार का शेड बना सकते हैं, उसमें कुछ ज़्यादा पैसा खर्च नहीं हो। अगर आपके पास पुराना घर है तो आप वहीं पे पाल सकते हैं, किसी कैसा भी घर हो, यानी बकरी को ठंडी से या फिर बरसात से बच सके, बस वहाँ पे आप बकरी पालन कर सकते हो। रहा बात खिलाने पिलाने का, तो आप चराई पे इसको पालिएगा और आप वहीं चराई पर ही इसको पाल पोस कर बड़े कर सकते हो। कुछ अगर मिल जाता है खाने पीने का तो आप दे दें, और नहीं तो इसको आप इसको बराबर चराएं और पत्ता उसको दें, तो इस पर आप इस बकरी को पाल सकते हैं। रहा बकरी कहाँ से लें, कैसे लें, पैसा तो आपके पास है नहीं, आप बकरी लें कहाँ से, कहाँ से, से आप बकरी खरीद पाएंगे। तो दोस्तों इससे पहले आपको आपको अपना देसी बकरी चुनना पड़ेगा, क्योंकि जो बड़ी नस्ल की बकरी लीजिएगा आप तो उसमें थोड़ा ज़्यादा पैसा लगे, इसलिए देसी नस्ल की बकरी आप लीजिएगा और देसी नस्ल की बकरी से आप अपना bakri farm खोलिएगा। अब रहा बात तो बकरी आए कहाँ से भाई, तो दोस्तों मैं क्लियर कर देता हूँ। दोस्तों अगर आपके गांव में अगल बगल जिसके पास पैसा हो और उसको इंटरेस्ट नहीं है bakri farm में, वो बिजनेस करना नहीं चाहता है, तो आप उससे जाकर बात करें कि इतना bakri farm में इतना फ़ायदा है, ये है, ऐसे है, आप सब बताएं, हम bakri farm, आप हमको पैसा दीजिए या फिर बकरी खरीद के दीजिए और हम बकरी पालेंगे और इसमें से जो भी बेनिफिट होगा यानी प्रॉफिट होगा आधा आधा हम होंगे।
यानी सीधा मान लीजिए पहले ज़माना में लोग बटैया जो बकरा या बकरी या गाय कुछ भी जानवर देते थे, यानी कि अगर दो बच्चा हुआ तो आधा या एक बच्चा हुआ तो फिर उस बच्चा का दाम लगता था, कितना दाम है, और उसको आधा आधा किया जाता था। तो खिलाने का पिलाने का आपका खर्च है, इलाज आपका खर्च है, और बकरी का पैसा या बकरी उस आदमी का जो बटैया देगा उस आदमी का होगा। बस इसमें आपको करना कि इसमें से आपको आधा आधा करना है। दोस्तों ये थोड़ा वीडियो कहीं लंबा हो सकता है तो आप पूरा वीडियो आप देखते रहिए। तो दोस्तों आप वहाँ से आप क्या कीजिए कि आप बकरी उन लोग से बात कीजिए। अगर आपके एक आदमी अगर एक दो बकरी दे देता है तो ठीक है, अगर ज़्यादा दे देता है तो और बेहतर आपके लिए है। यानी कम से कम दस बकरी का आप प्लानिंग कीजिए कि दस बकरी हमको पालना है और जो भी इसमें बेनिफिट होगा तो आधा आधा हम लोग करेंगे। अगर एक आदमी नहीं देता, दो तीन आदमी से मिलकर आप कीजिए। मगर इसमें सबसे बड़ा आपको यह है कि विश्वास, उस आदमी को विश्वास दिलाना पड़ेगा कि हम अच्छी तरह से करेंगे, अच्छे से पालेंगे, अच्छे से हर कुछ करेंगे, हम एक बिजनेस समझ के करेंगे। बस आप हमको बकरी दीजिए या पैसा या बकरी खरीद के दे दीजिए, जो भी है आप दे दीजिए, और हम अच्छे से पाल के अच्छे से देख रेख करेंगे, हर कुछ अच्छे से करेंगे और आपको ज़रूर बेनिफिट होगा। उसको समझाना है, बताना है। अगला आदमी, बहुत से लोग मिलते हैं जो इसमें दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये खर्च कर सकते हैं। ऐसे ही कि नहीं कि सब के सब वही हैं, खर्च कर सकते हैं। ऐसे बहुत से लोग, हम लोग भी बहुत बहुत पहले बट ये एक दो बकरी किसी को दे देते थे, मगर अब वो नहीं है। तो दोस्तों इसलिए आपको ये ये बेनिफिट होगा। दूसरा बात यह है दोस्तों कि अगर आप मान लीजिए बकरी लिए हैं, आपके पास पैसा नहीं है, खिलाने पिलाने का प्रॉब्लम है, या फिर बकरी मर गई, उसका प्रॉब्लम है, बकरी मर जाएगी तो फिर क्या होगा, तो मैं आपको क्लियर करके बता दे रहा हूँ दोस्तों, अगर बकरी मर जाती है तो आपका कोई लॉस नहीं, वो अगला आदमी का होगा, क्योंकि आप बटैया लिए हो। बटैया में अगर हाँ आपको इलाज कराना है, खिलाना है, पिलाना है, सब करना है, अगर मर जाती है बाई चांस तो उसका उस आदमी का होगा, क्योंकि वो बटैया आप लिए हो। अगर बच्चा पैदा नहीं किया तो उसका लॉस है, तो आपका भी लॉस होगा। अगर बच्चा पैदा नहीं की तो, अगर मर जाती है तो उस आदमी का लॉस होगा। आपको सिर्फ खिलाने पिलाने का फल जो है, बच्चा अगर देती है तो उसमें से आप आधा ले लोगे बस, यानी उसको देख रेख करने का आप पैसा जो होगा आधा वो लोगे। और आप दस बकरी की प्लानिंग कीजिए, दस बकरी से करके आप उस फार्म को आगे बढ़ाइए। और दोस्तों उसके बाद जब आपके पास बीस पच्चीस बकरी हो जाए, आप क्या करो कि उस फार्म को उस आदमी का बटैया रिटर्न करना चाहते हो रिटर्न कर दो, या उस बकरी को खरीदना चाहते हो खरीद लो, और फिर अपना प्लानिंग करके अपने से कर लो। क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करके इसमें पूछ रहे थे कि सर ऐसा है, सर ऐसा है, पैसा नहीं है हमारे पास, हम Bakri farm कैसे करें। और गांव एरिया में दोस्तों इसके लिए बहुत ही बेनिफिट है। गांव एरिया में खाने पीने का, चरवाही की करने का बहुत ही जगह मिलता है।
अगर आपका ज़मीन नहीं भी है तभी अगल बगल लोग किसी न किसी जगह पे मिलते हैं, कहीं जंगल है, कहीं कुझारी है, मिलते हैं। थोड़ा शहर में दिक्कत है, सिटी साइड में दिक्कत हो रहा है, मगर सिटी में भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों कभी प्लानिंग कीजिए तो आप जो है देसी बकरी की प्लानिंग कीजिए, क्यों देसी बकरी में आपको कम पैसे में बकरी मिल जाएगा और, और उसमें खर्च भी आपको नहीं आएगा, चराई पे रख सकते हैं। अगर कोई नस्ल हो जैसे सिरोही होगी, बारबरी हो गई या बीटल हो गई, तो इसको पालने में थोड़ा सा खर्च चाहिए, कुछ पैसा चाहिए, थोड़ा रखने रखने में भी आपको ये चाहिए। थोड़ा क्लाइमेट का भी प्रॉब्लम आता है, हर जगह के हिसाब से अलग अलग क्लाइमेट है तो ये प्रॉब्लम आता है। और उनको सेट अच्छा चाहिए, तो हर चीज़ के ऊपर ध्यान देना पड़ता है। मगर देसी बकरी है, आपके पास पुराना घर भी है, आप वहाँ पे भी रख सकते हैं। अगर नहीं है कहीं भी सारा कुछ भी है, पलानी डाल दीजिए या पूस का जो घर बनता है वो डालकर आप वहाँ पे फार्म कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ से दोस्तों आप एक बिजनेस कर सकते हैं, या फिर अगर आप दूसरे तरीक़ा से करना चाहते हैं तो या फिर उन लोगों से कर्ज लेके कर सकते हैं। मगर हमको हिसाब से यही अच्छा है कि उनसे बकरी लीजिए, क्योंकि मगर बाई चांस बकरी मरती है तो आपका लॉस नहीं होगा। इससे ये बेनिफिट आपका खर्च मेहनत लॉस जाएगा, बस बाकी आपको लॉस नहीं जाएगा। हो सकता है अगर बच्चा नहीं दिया, मर गई, तो आपको मेहनत जो है, जो छः महीना एक साल खिलाए वो लॉस जा सकता है, मगर बक जो है बकरी आपकी लॉस यानी पैसा लॉस नहीं होगा। और कोशिश कीजिए दोस्तों, अगर वो लोग सब जो भी बकरी लेते हैं तो कोशिश कीजिए कि या वो प्रेग्नेंट हो या प्रेग्नेंट से कुछ पहले की बकरी लें उसी, या, या फिर बच्चा छोटा छोटा हो। क्या होगा कि अब कम समय में आपको यह बच्चा दे देगी, या फिर उसके पास साथ में बच्चा है तो जल्दी वो बच्चा देगी, तो फिर बच्चा बड़ा होगा, फिर आपको उससे बेनिफिट होगा। आप सेल आउट करोगे उसके बाद नो आपको बेनिफिट होगा। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान देना है। तो ये सब बहुत, और खिलाने पिलाने पे भी आप इधर उधर देख सकते हैं, बहुत से लोग के खेत में भी काम करके आदमी खर्चा यानी खिलाने का निकाल सकता है। मक्का हो गया, बाजरा हो गया, बहुत से लोग के खेत में से आप ये निकाल सकते हैं। देखते हैं कि बहुत से लोग खेत में से अगर मक्का ज़्यादा बो दिया है तो उसमें से निकालता है, एक एक पेड़ करके निकालता है, उसका एक एक पौधा उसका निकालता है, तो वो भी इलाका अपने बकरी को खिला सकते हैं। बाजरा है, बहुत सी ऐसी चीज़ है, पत्ता है, किसी के पेड़ पर से पूछ के तोड़ सकते हैं, ले सकते हैं। ऐसे लोग गांव देहात में रोकते नहीं हैं। तो ये चीज़ आपको बेनिफिट होगा। चौड़ा एरिया है उसमें आप चढ़ा सकते हैं ले जाकर, कहीं भी कोई जंगल एरिया है वहाँ पर चढ़ा सकते हैं। सब अलग अलग एरिया है, अलग अलग हिसाब से आप वहाँ पे उस bakri farm को कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का यही सब वीडियो था जो आपको लिए बताना चाह रहा जिसके पास पैसा नहीं है, यानी कि मेरे पास बहुत से कमेंट आया जो मेरे फेसबुक पेज पे बहुत सा कमेंट आया था और ऐसे भी कमेंट आता था वीडियो के नीचे, तो मैं सोचा इस पर वीडियो बना दूँ जो आपके लिए बेनिफिट हो और आप इस पर फार्म जाके कीजिए। मगर उस आदमी से सबसे पहले विश्वास बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर विश्वास है तो फिर आपको कभी दिक्कत नहीं होगा। विश्वास कभी कोशिश मत कीजिएगा बिगाड़ने के लिए, और सही से बात सही से ढंग की बिजनेस में नर्म होकर ही बिजनेस किया जाता है। गर्म होकर बिजनेस आप नहीं कर सकते हो, यानी कि वो बिजनेस जल्द ही जल्द बंद होगा। इसलिए नर्म होकर कोई बिजनेस कीजिएगा, आपको आगे के लिए बेनिफिट है और आगे आप तरक्की करते रहिएगा। तो इसलिए सबसे पहले विश्वास और नर्म होकर कभी घमंड नहीं, इस चीज़ पे आप ध्यान रखिए। और अपने माता पिता पिता का भी आप ख्याल रखिए कि अगर माता पिता का आशीर्वाद रहेगा तो आप दिन दुगनी रात चौगुनी आप आगे बढ़ सकते हैं। और हाथ लगे जो भी उसका मान लीजिए बकरी का है, बकरी का जो भी मल मूत्र है उसको भी सेल कर सकते, दूध अगर देने वाली बकरी वो भी सेल कर सकते हैं। यानी कि अगर बीस पच्चीस बकरी हो जाएगी तो आपको छः महीना में आप एक टाली दो टाली आप उसका खाद ही सेल कर सकते हो और उसमें अच्छा पैसा सात हज़ार आठ हज़ार वो एक बेनिफिट हो जाएगा। उसमें आपको बकरी का इलाज कराने का पैसा आपका साल में निकल जाएगा। तो ये सब दोस्तों आज का वीडियो था। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.